Hello friends and welcome back to my channel. I hope कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं नर्सिंग एप्टीट्यूड के फर्स्ट लेक्चर की। जी हाँ दोस्तों, आप सबकी डिमांड पर आज नर्सिंग एप्टीट्यूड का फर्स्ट लेक्चर मैं अपलोड करने वाली हूँ। दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और हाँ, अगर आपको इस लेक्चर के बाद में कोई भी डाउट या क्वेरी होती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं आपके डाउट्स को क्लियर कर पाऊँ। और हाँ, आगे के लेक्चर्स बनाने हैं, आपको ज़रूरत है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। दोस्तों अगर आप नर्सिंग का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आपको दो चीज़ों के बारे में बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। पहला, फ्लोरेंस नाइटिंगेल कौन है और सेकंड, नर्सिंग क्या होता है। तो जो फ्लोरेंस नाइटिंगेल है वो एक हमारी समाज सेवी थी जिन्होंने क्रीमियन वॉर जब हमारा हुआ था उसमें जो घायल सैनिक थे उनका इलाज किया था। तो हमारी जो फ्लोरेंस नाइटिंगेल थी एक हमारी समाज सेवी थी। और जो हमारी वर्ल्ड की, विश्व की जो पहली नर्स बनी थी वो भी फ्लोरेंस नाइटिंगेल ही बनी थी। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि वर्ल्ड की फर्स्ट नर्स कौन थी तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल थी। अब जो हम नर्सिंग की डेफिनेशन पढ़ने वाले हैं ये भी हमारी फ्लोरेंस नाइटिंगेल के अकॉर्डिंग ही है। तो the act of utilising the patient environment to assist him in his recovery. हमारा क्या होता है कि हम पेशेंट का जो इन्वायरमेंट है उसको ही हम यूटिलाइज करते हैं पेशेंट को हेल्प करने के लिए उसकी रिकवरी में। जो हमारा पेशेंट बीमार है उसको जो रिकवर करने में हम हेल्प करेंगे उसमें क्या होगा, जो पेशेंट का इन्वायरमेंट है उसी को ही हम यूटिलाइज करेंगे। अब हमारा जो पेशेंट का इन्वायरमेंट है वो कैसा होना चाहिए, फ्लोरेंस नाइटिंगेल के अकॉर्डिंग जो हमारा पेशेंट का इन्वायरमेंट है वो वेल वेंटिलेटेड होना चाहिए, क्वाइट होना चाहिए और क्लीन होना चाहिए। ये हमारे तीन शर्तें हैं जो फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने रखी हैं कि हाँ पेशेंट का इन्वायरमेंट ऐसा होना चाहिए तभी हम उसको हेल्प कर पाएंगे, असिस्ट कर पाएंगे उसकी रिकवरी में। तो दोस्तों ये था हमारा नर्सिंग की डेफिनेशन। अब बात कर लेते हैं कि जो वर्ड नर्स है हमारा वो कहाँ से लिया गया है। जो नर्स टर्म है हमारा वो ओरिजिनेट हुआ है हमारे लेटिन लैंग लेटिन लैंग्वेज में एक वर्ड होता है न्यूट्रियर, उसका मतलब होता है नरिश यानी कि लालन पालन करना। और जो नर्स वर्ड है उसका भी मीनिंग यही है क्योंकि जो हमारी नर्स होती है वो जो हमारा पेशेंट बीमार होता है वो हॉस्पिटल में आता है वो उसकी कंप्लीट केयर करती है, इसीलिए वर्ड नर्स रखा गया है यहाँ पे। अब बात कर लेते हैं जो टर्म नर्स है हमारा ये किस पे स्टैंड करता है। एन से नोबिलिटी, नॉलेज, you से यूज़फुलनेस, उपयोगिता और अंडरस्टैंडिंग आप में होनी चाहिए, आर से रिस्पॉन्सिबिलिटी, एस से सिंप्लिसिटी, सादगी होनी चाहिए आप में, सिंपैथी, दया, ई से एफिशिएंसी, क्षमता, यानी कि आप अपने वर्क को करने की एफिशिएंसी कितनी है आप में। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये टर्मिनोलॉजी, प्लीज़ इसको अच्छे से पढ़िएगा, बहुत चांसेस है कि आपसे इसको एमसीक्यूज़ में पूछ लिया जाए।
अब बात कर लेते हैं क्वालिटीज़ क्या होती हैं प्रोफेशनल नर्स की। तो यहाँ पे मैंने कुछ लिस्ट करी है। ट्रूथफुलनेस, केयरिंग होनी चाहिए। अगर आप नर्सिंग प्रोफेशन में आ रहे हैं तो केयरिंग तो आपके अंदर क्वालिटी में होनी ही चाहिए। कमिटमेंट, अपने वर्क, अपने प्रोफेशन के लिए आप में कमिटमेंट होना चाहिए। कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि जो केयर आप पेशेंट को प्रोवाइड कर रहे हैं वो सही है, वो उसके लिए हेल्पफुल होगी। अलर्टनेस होनी चाहिए कि अगर आपके किसी वार्ड में पोस्टिंग है और वहाँ पे बहुत सारे पेशेंट हैं तो आप में इतनी अलर्टनेस होनी चाहिए कि आपको पता चल जाए, आप रिकॉग्नाइज़ कर पाओ कि कब कौन से पेशेंट के आपके सिम्टम ख़राब हो रहे हैं, कब वो क्रिटिकल हो रहा है। ई से एम्पैथी, इंटेलिजेंस तो होना ही चाहिए आपके अंदर, करेज होना चाहिए और एक्सेप्टेंस, आपका पेशेंट जैसा है आपको उसे वैसे एक्सेप्ट करना है बिना किसी पार्शियलिटी के, और कभी भी जजमेंटल नहीं होना है। पेशेंट के केस में कभी आपको जजमेंटल नहीं होना है। ये हमारी कुछ क्वालिटीज़ हैं प्रोफेशनल नर्स की। हो सकता है कि आपसे एम सी क्यूज़ में इनमें से कुछ क्वालिटीज़ दी जाएँ, तीन, और एक कोई अलग डाल के आपसे पूछ लिया जाए कि एक प्रोफेशनल नर्स की क्वालिटी क्या होती है। अब दोस्तों सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट हमारी इस वीडियो का कि हमारा नर्सेज डे कब सेलिब्रेट होता है। तो जो हमारा इंटरनेशनल नर्सेज डे है वो ट्वेल्व मई को सेलिब्रेट होता है। अब ट्वेल्व मई को ही क्यों होता है, आप ऐसा पूछोगे तो जो ट्वेल्व मई को सेलिब्रेट करने का एक ही रीज़न है कि फ्लोरेंस नाइटिंगेल का जो बर्थडे होता है वो ट्वेल्व मई को होता है और वो हमारी वर्ल्ड की फर्स्ट नर्स थी। इस वजह से उनके बर्थडे को हम इंटरनेशनल नर्सेज डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। तो ये तो आपसे पूछे जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं दोस्तों, तो प्लीज़ इसको मत भूलना, कहीं लिख लेना इन नोट्स को और इसको अच्छे से याद कर लेना। अब बात करते हैं आपसे एक टाइटल की उसमें पूछ सकते हैं कि लेडी विद लैम्प कौन थी। लेडी विद लैम्प का जो टाइटल है हमारा वो फ्लोरेंस नाइटिंगेल को मिला है। जी हाँ दोस्तों, आपसे पूछा जा सकता है कि लेडी विद लैम्प कौन थी, तो आप बता देना कि फ्लोरेंस नाइटिंगेल को लेडी विद लैम्प कहा जाता है। दोस्तों इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, आपके लिए यूज़फुल रही है, तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और हाँ, नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं डेली अब नर्सिंग एप्टीट्यूड पे वीडियोस डालने वाली हूँ। और हाँ, कोई भी क्वेरी, कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना, मैं पूरी कोशिश करूँगी उनको सॉल्व करने की। Thanks and have a nice day.